अभी भाई हम आ गए हैं गेजिंग। हाँ ये बैल है कि याक? ये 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 जो खड़े हैं आप, ये भाई देखो ये बैल है। हाँ यहाँ से भाई अपना जो है बन करके सुबह का नाश्ता तैयार है। ये भाई देखो खेत जोत रहे हैं और इसमें जो है आलू बोने के लिए ये खेत, ये देखो भाई बड़ी मेहनत लगती है।
तो भाई यूट्यूब चैनल है क्या?
हाँ भाई
अरे वाह।
ये बहुत ठंडा है भाई एकदम। आप सबका नए ब्लॉग में फिर से स्वागत है। तो अभी भाई जो है एशिया का सबसे भाई ऊंचा ब्रिज जो है प्रथम है या द्वितीय इसका नाम है भाई, और सबसे लंबा और सबसे ऊंचा ये ब्रिज है। ये देखो भाई, तो यहीं से अपनी जो है आज की भाई वीडियो की शुरुआत कर रहे हैं। ये देखो भाई एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी को ये जो है ब्रिज जोड़ता है। दो हज़ार में बना था ये वाला ब्रिज भाई। और यहाँ से दिखाते कितना ज़्यादा भाई गहराई है पूरा भाई। एशिया का हमें लगता है प्रथम जो है ब्रिज है ये, सबसे ऊंचा गहरा ब्रिज यही है भाई। तो बीच में चल के दिखाते हैं कितना भाई चल रहा है ना, तो यहाँ पे हाल रहा है। और अभी बीच में हम पहुँचे नहीं हैं, और बीच में जैसे ही पहुँचते हो दिखाते भाई कितना खतरनाक है पूरा, ऐसे ऐसे हाल रहा बीच ऐसे ऐसे करके। और ये देख सकते हो इधर से, ये भाई खतरनाक यहाँ से नज़ारा। ये देखो, ये देखो भाई कितना गहरा हुआ। ये देखो इधर से, और थोड़ा सा और बीच में पहुँच के दिखाते हैं वहाँ। अब भाई यहाँ से गहराई देखो, बहुत ज़्यादा गहराई है, इतनी गहराई है ना कि पता है बहुत ज़्यादा गहराई है कि अगर यहाँ से कोई कूद जाए तो बचेगा नहीं, नामो निशान है, इतनी ज़्यादा ऊंचाई है। ये देखो भाई बहुत ज़्यादा, इसे ही नहीं एशिया का जो भाई सबसे हाईएस्ट ऊंचाई पर ये ब्रिज बना हुआ और सबसे लंबा भी ब्रिज यही है ये वाला भाई। दो किलोमीटर का शायद ऐसे ही कुछ है, कुछ काफ़ी ज़्यादा भाई लंबा ये ब्रिज है पूरा। और अभी जो है हम यही ब्रिज पर चल रहे हैं, पूरा ऐसे ऐसे हालता है भाई। और इधर से ये देखो नज़ारा, ये देखो इधर से भाई, ये देखो इधर से, ये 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 भाई पूरा जो है ब्रिज पार करके आ गए उधर से। और ये देख सकते हो भाई कितना खतरनाक दिख रहा है। यहाँ से दिखाते हैं ये भाई पूरा व्यू, ये देखो इधर से भाई, ये आ, आ, ये देखो भाई, ये जो है ना, अब यहाँ से देख लो भाई, ये देखो भाई, ये देखो कैसा।
भाई ये ब्रिज देखने के लिए ना हम सेलिंग से चले थे और वहाँ से बीस किलोमीटर था ये भाई पूरा पॉइंट, जिसमें से चार से पाँच किलोमीटर की लिफ्ट मिली थी। और भाई पूरा सोलह किलोमीटर चल के आए पैदल, और वो भी भाई पहाड़ों में ऐसे ऐसे करके। अगले ब्लॉग में देख लेना भाई, पूरा दिन लग गया, शाम को तीन बजे पहुँचे। और ये तो आप दूसरा ब्लॉग देख रहे हो। तो ये पूरा करने के लिए भाई आज का जो है ना आ, हम यहीं पे रुकेंगे रात में, और रात में जहाँ पर रुकेंगे वो भाई अपना टेंट का लोकेशन दिखा देंगे। यहाँ से भाई व्यू का नज़ारा ना, ये पुल देख के भाई लग रहा है, नीचे देखो ना ऐसा लग रहा है इतनी भाई गहराई, वो तो देखा ही ना कितना ज़्यादा गहराई है। टेंट लगा लिया था यहाँ पे भाई, अपना ये टेंट लगाए, ये टूरिस्ट ऑफिस है ऐसे करके। और ये भाई कुछ लोकेशन है, वो जो भाई कैफे दिख रहा है वहाँ पर भी बात किया था, वो बोल रहे थे लगा लेना, पर ऐसे खुले में वहाँ पे था, तो इस वजह से भाई थोड़ा सा जो है वहाँ पे ना ठंडी ज़्यादा लगती। और यहाँ पे ऊपर छत थी तो इसीलिए यहाँ पे लगा लिया भाई, सही था। और ये जो भाई एशिया का ना सबसे गहरा और दो सौ पचास मीटर इसकी लंबान है भाई इस पुल की, और सबसे ऊंचाई पे ये पुल है, सबसे जो है एशिया का नंबर वन है, नंबर दो पर यही पुल है भाई, ये वाला जो जो देख रहे हो ये वाला, ऐसे देख सकते हो भाई, यहाँ से इससे कुछ ऐसे नज़ारा है ये। तो भाई अब सुबह सुबह हुआ, थोड़ा सा मुंह धुलते हैं क्योंकि <laughs> यहाँ का इतना ठंडा पानी है ना कि पानी से मुंह धुलने में ही लगता है भाई। चार से पाँच दिन हो गए अभी नहाया तक नहीं है। <laughs> पानी इतना ठंडा है तो भाई क्या करे। <laughs> ये देखो भाई कुछ पानी ऐसे चल रहा है तो इससे धुलते हैं मुँह, बड़ा ठंडा है यार, ये बहुत ठंडा है भाई एकदम। <laughs> क्या बताए भाई, बहुत ज़्यादा वाला ठंडा पानी है। ये कुछ यहाँ का ऐसा भाई माहौल है सुबह सुबह का। ये पूरा जो है ना एक रोड आई है, यहाँ से नेपाल का बॉर्डर जो है सात आठ किलोमीटर लगता बता रहे थे शाम को। यहाँ कैफे में जो भाई रुके थे यही बता रहे थे। ये देख सकते हो ये पुल देखो भाई कितना सुंदर दिख रहा है। ये अपना टेंट ऐसे करके लगा लिया था। यहाँ पे क्या है ना कि भाई ठंडी से बच गया ना, ठंडी ज़्यादा होती है। ये छत थी इधर, नीचे पक्का था, वहाँ खुले में लगाना पड़ता होटल में। ये अपना ऐसे करके भाई टेंट लगा लिया आराम से, यहाँ ठंडी नहीं लगी, बस इतना था। तो भाई अब जो है टेंट वेंट निकालते हैं।
भाई अब देखो ये पूरा पुल ढाई सौ मीटर इसका लंबान है और गहरान भी भाई बहुत ही डीप गहरा है। ऐसे ही नहीं भाई एशिया का ये जो है नंबर वन या नंबर दो ऐसे ही पुल नहीं है। देखो भाई एक पहाड़ी से दूसरी पहाड़ी को ये जो है पुल जोड़ता है। अभी तो भाई कल गांव वाले बता रहे थे कि पूरा एक कांच का बनेगा स्काई ब्रिज, और जो स्काई ब्रिज बनेगा तो एशिया का नंबर वन या दुनिया का नंबर वन हो जाएगा ये पुल। ये भाई देखो यहाँ से ये नज़ारा पूरा, ये जो घाटी बनी यहाँ पे सारे घर बने हुए हैं। ये देखो हम एकदम ऊंचाई पे चढ़ के आए हैं ये पूरा पुल दिखाने के लिए भाई ऐसे। ये देख सकते हो नीचे, और वहाँ पे भाई अपना टेंट लगाए थे उस तरफ। ये जो होटल था यहाँ पे भी बात किया था, पर ये बाहर लगाना पड़ता। और ये इधर से भाई चल कर के आए हैं। चलते हैं भाई, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा वीडियो में भाई। ले करके भाई निकल चुके हैं और यहाँ से अभी तो पूरा पैदल ही चलना पड़ेगा, क्योंकि बीच में जो है ना रोड टूट गई है। वो जो बाढ़ आई थी अभी, इस वजह से रोड जो है पूरा टूट गई। तो एक शॉर्ट का रास्ता है गांव के नीचे से पूरा ऐसे ऐसे जीना करके जाता है, तो वही चलते हैं। और फिर सात से आठ किलोमीटर पैदल चलने के बाद से साधन चलेंगे या लिफ्ट उफ्ट कुछ जैसा भी कुछ होता है। देखते हैं भाई कहाँ तक पहुँच पाते हैं। अभी सुबह के आठ बज गए हैं। आठ का मतलब यहाँ समझ लो सुबह हो जाती है चार साढ़े चार बजे सुबह हो जाती है। काफ़ी टाइम हो गया है, तब भी अभी ये लोग दस बजे से पहले उठते ही नहीं हैं। और ऐसा कुछ पीछे का नज़ारा देख लो भाई कितना अच्छा है एकदम। ये जो घाटी है ना भाई बहुत ही खूबसूरत। बैग को भाई अपना यहाँ खेत पे रख दिया राम के भरोसे, और यहाँ से भाई अब चल रहे हैं, क्योंकि यहाँ भाई ये खेत है। तो आओ देखते हैं भाई खेत कैसे, खेती कैसे, कि यहाँ पर खेती बाड़ी कैसे करते हैं पहाड़ों में। ये देखो भाई पहाड़ों में जो है अभी भी बैल से और ऐसे भाई ये देखो खेत जोतते हैं। ये भाई देखो खेत जोत रहे हैं और इसमें जो है आलू बोने के लिए ये खेत, ये देखो भाई बड़ी मेहनत लगती है।
चैनल है क्या?
हाँ भाई ये देखो भाई गाय,
कितने दिन हुए आया हो इधर?
आ, इधर आए हो गए पंद्रह दिन।
पंद्रह दिन।
हाँ
ओ भाई ट्रैकिंग जाना है?
हाँ ट्रैकिंग करते हैं। ये देखो भाई अपने इधर तो भाई बैल से तो होता ही नहीं, ट्रैक्टर वैक्टर से जोतते हैं।
वो
यहाँ पर यहाँ ट्रैक्टर से भी होता है, छोटा वाला ट्रैक्टर, बट ऐसे ही।
ऐसा नहीं होता है, ट्रैक्टर होता है, छोटा होता है। हाँ हाँ, वो कैसा ऐसा ही चलाते हैं, बैठ के नहीं, वो हाथ से चलाता है ना।
अच्छा हाथ से चलता जो, ओके।
हाँ वो छोटा वाला वैसा होता है।
इसमें क्या बोओगे?
इसमें आलू पोटैटो, हाँ सीजन है ना।
आलू। इसके बाद को इसके बाद कौन सी फसल?
इसके बाद मकई, मकई माने मीट, मीट
ओ मकाई। ये देखो भाई यहाँ पर ऐसे खेती होती है।
मीट को क्या बोलते हो?
पानी कहाँ से आएगा?
हाँ पानी लाना पड़ेगा वहाँ पर, खोला दिखे ना, रिवर, रिवर पाइप टांगेंगे वहाँ पर, एक नाली भी है छोटा सा, हाँ छोटा भी, उससे देते ना पाइप तानेंगे, वो फिर होता है मालूम है, उसमें से लगाता है पानी।
पानी पानी हाँ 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 ऊपर से नाली से लाओगे ये। हम्म हम्म ओके।
वो
तो भाई ये देखो पहाड़ों में ऐसे खेती की जाती है। ये खेत है, फिर ये नीचे खेत है, फिर ये नीचे खेत है, सीढ़ी की तरह, ये ऊपर खेत है। तो इस तरह की ये देखो इनके भाई बैल आ रहे हैं। ये देखो, ये देखो भाई चल दिए बैल। ये भाई कुछ ऐसा खेत है और यहाँ से ऐसे करके जीना बना हुआ है और इस पे चढ़ के थोड़ा दिखाते हैं। ओहो ये देखो गैया ऐसे करके यहाँ पे बंधी हुई है। ये जो सारे दिख रहे हैं ना यहाँ पे भाई खेत है और ये गांव के खेत है। ये वाली रोड है ऐसे। अब यहाँ से देखो कैसे खेत दिख रहे दिख रहे हैं ना सीढ़ी के, एक दो तीन चार ऐसे ऐसे करके हैं सारे खेत। अभी भाई जो है नीचे की तरफ उतर रहे हैं और ये जो है गांव के बीच से जो है नीचे की जो रास्ता होता है ना, शॉर्ट का रास्ता भाई उस तरह की। और यहाँ पे देखो भाई बकरी रखे हैं। हाँ रुको पास चल के दिखाते हैं आ, थोड़ा सा। ये देखो भाई, ये देखो ऐसे इसमें बकरी रखे रखी है। देखो बकरी का चारा वारा ऐसे कुछ होता है। और ये वाला ये भाई घर है, कुछ घर में कोई दिख तो रहा नहीं भाई। तो यहाँ से एक रास्ता होती है, इसे रोड से जाओगे घूम के, ठीक है, तो वो रास्ता बहुत लंबी पड़ती पहाड़ों में। और एक रास्ता भाई इनकी जो होती है ना शॉर्टकट रास्ता, और उस शॉर्टकट से जाओगे बहुत कम समय में पहुंच जाओगे। ऐसे करके भाई ये रास्ता है। बस ये है पता होना चाहिए, क्योंकि भाई हम कल इस रास्ते से आए थे पूछ पूछ के, तो अब इसी रास्ते से उतर रहे हैं। पीछे वाला ब्लॉग देखना कितनी भाई मुश्किल से वो जो ब्रिज था वहाँ पर पहुँचे थे भाई, एकदम हालत ख़राब हो गई थी उस ब्रिज के पास पहुँचने के लिए। और ये सब भाई देखो सारे घर बने, वो देखो वहाँ खेत जोत रहे हैं, अभी दिखाया ही था उसके। ऐसे करके भाई ये रास्ता है।
ये देखो यहाँ पे जो है ना पूरा ये जो गांव है खेती बाड़ी पर निर्भर है, पूरा खेती बाड़ी और यही सब पूरा काम करते हैं यहाँ पे सारा कुछ। ये मुर्गा है, ऐसे ऐसे करके उतरना पड़े। घर आ गए यार, गलत रास्ता आ गए भाई किसी के। <laughs> अरे यार गलत रास्ता आ गए, वो सीधे किसी के घर जा रही थी रास्ता, इधर से पीछे से जाना है। ओके। <laughs> बस यही दिक्कत होता है थोड़ा शॉर्टकट रास्ता लेने में। अब हम दो लोग चल रहे हैं तो बस चलो भाई चलते हैं। अब पीछे अभी जो है हमारा यहाँ पर खाना बनना, खाना क्या है, स्कूस है, मैगी है, ऐसे करके। और ये देखो भाई ये गैस है, इसमें अपना बनना भाई दो लोगों का है, हम दो ही लोग हैं।
दोनों के लिए पर्याप्त होगा भाई। चलो दिखाते हैं, इधर
ये देखो,
आगे लिया। ये देखो भाई, ये इसकी सब्जी है, ये पकड़ी है, और वो मैगी के पैकेट रखे। और लोकेशन देखो आसपास की,
और ये भाई जो लोकेशन है, ये रोड जो है जब अभी बाढ़ आई थी ना वो पूरी, तो ये रोड भाई यहाँ से पूरी टूट गई है। देखो ये लग रहा होगा कि यहाँ पे कोई नहीं चलता है। ये जो गांव वाले हैं ये शॉर्ट का रास्ता है, तो वहाँ से भाई एक जीना करके है, तो वहीं से भाई निकल जाते हैं जीना से। ये पूरी भाई रोड जो है ना, ये जो नदी चल रही है यहाँ पे, नदी में ना पूरी रोड बह गई है। तो तैयार होता, ये देखो अपना फाइनल बन करके जो है तैयार हो चुका है। ये इसको डाल दिया और मैगी ये बन के एकदम भाई पक चुका है। और अब खाते हैं इन नज़ारों के साथ में भाई। भाई अपना जो है बन करके सुबह का नाश्ता तैयार है। ये इधर प्रवीण है और <laughs>
ये देखो भाई रेडी हो गया।
ये देखो भाई खाते हैं और फिर भाई निकलते हैं जल्दी से। कहा है कि भाई बहुत ज़्यादा लेट हो रहा है, क्योंकि थोड़ा सा पैदल चलना पड़ेगा तब जाकर के कुछ लिफ्ट उफ्ट मिलेगी, क्योंकि जो रास्ता बैठे हैं ना, ये रास्ता पूरे आगे से पूरा नदी में चला गया है, बह गया। Sikkim की हालत ना भाई बहुत ही ख़राब है। यह देखो भाई Sikkim की हालत, पूरी बाढ़ से जो है ना ये वाली रोड पूरी भाई बह गई है। ये देखो ये नदी में पूरे, यहाँ पे दो तीन घर थे वो भी बह गए नदी में, ये जो बाढ़ आई थी। और यहाँ से ऐसे करके ये रोड ऊपर आ आता है यहाँ पे, जहाँ पर हम भाई खाना बना रहे थे, ठीक है। ये बताओ ये Sikkim की हालत है भाई, एकदम बता रहे ना, बहुत ज़्यादा Sikkim में नुकसान हुआ, बहुत ज़्यादा। ये जो लकड़ी उकड़ी देख रहे हो तो सब काटा है, जो लकड़ी घर वर जो पलट गए हैं उन्हीं को लकड़ी को भाई अलग अलग करके अपना चीर लिया है यहीं पर। ये देखो भाई पूरी पूरी, ये देखो रोड, ये पूरा नदी में से रोड चली गई है ऐसे, ये नदी में।
ये भाई देखो ये बैल है, हाँ यहाँ से इनसे जो है काम वाम करवाते, खेत वोत जोतते हैं। ये देखो इनके भाई बाल भी बहुत लंबे लंबे हैं, ये देख सकते हो। ये याक है या बैल है भाई, अब ये थोड़ा सा हम कंफ्यूज हो रहे हैं, पर ये कुछ याक की तरह भी लग रहे हैं। यहाँ पे जो है याक की सवारी भी कराते हैं और बहुत सारे वहाँ पे देखे ये लाइन वार से भाई पूरी रोड पर बैठे हैं और इनके ऊपर बोरा भी रखे हुए हैं। ये देखो ये कहीं से भाई चल के आ रहे हैं, हमें लग रहा है याक है, यहाँ पे याक रह की सवारी कराते हैं ना, ऐसे कुछ करके, पता नहीं भाई कमेंट करके बताओ ये बैल है कि याक है। यहाँ पे ये जो Sikkim में हमें दिखे बहुत सारे हैं, पूरे रोड में एक पास से भाई बिछे हुए हैं, ऐसे ऐसे दूर दूर दूर। ये देखो, और ये क्या है, ये बैल है कि याक? ये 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 जो खड़े हैं आप,
याद छैन याद छैन।
क्या है,
इनको क्या हिंदी जानते हो?
क्या बोलते?
हिंदी हिंदी
हजुर
हिंदी हिंदी नहीं आती?
हिंदी समझ लेते हैं।
हजुर
अरे ये जो है ये क्या है, ये
ये बैल है, क्या है, क्या बोलते हैं इसको?
नहीं पता।
नहीं पता।
पहली बार देखे आपने भी?
<laughs> पता ही नहीं है, कोई बात नहीं।
ये कहाँ से? आप यहाँ के लोगों की नहीं क्या ये?
यहाँ
ये यहाँ के नहीं है, वो कहीं दूर से आए हैं।
एक गांव कौन सा है, गांव गांव सोम आगे है,
सुन यही है आगे भी है।
अच्छा यही है। तो ये पहली बार देखा है, ये नहीं समझ रहे हो क्या है? <laughs> कोई बात नहीं। खतरनाक जंगल से चल रहे हैं एकदम भाई, सुनसान रास्ता है पूरी। ये देखो ये जो जंगल है ना बहुत खतरनाक जंगल है, एकदम घने जंगल है पूरा, दूर दूर तक आदमी और गाड़ी की आवाज़ ही नहीं आएगी। ये देखो भाई, अभी भाई हम आ गए हैं गेजिंग। और गेजिंग क्या है, यहीं से भाई आना ही पड़ेगा, वहाँ से पूरा आ गए थे। और ये पूरा टैक्सी स्टैंड है भाई, पिछले वाले वीडियो में देखा होगा, यहीं टैक्सी स्टैंड पे जो है रात में इधर रुके थे। दो दिन पहले हम यहाँ पे टेंट लगाए थे टैक्सी स्टैंड पर, तो आज भी यहीं पर रुक जाएंगे और यहाँ के बाद से कल भाई निकल लेंगे, क्योंकि भाई इधर से जो है रात हो गई है। और अगर भाई यहाँ तक वीडियो देखा हो ना तो लाइक किए बिना मत जाना और सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को ऑल करके प्रेस कर लेना। और अभी का भाई माहौल कुछ ऐसा है, ये देखो इधर से, ये देखो भाई ये शाम हो चुकी है, ये देखो ये, और ये भाई ये टैक्सी स्टैंड है, ये वाला टैक्सी स्टैंड है। और इधर रात में।